तो बेस्ट गेमिंग स्मार्टफून अगर आपका बिज़ेट 20,000 है 20,000 के बिज़ेट रेंज में अगर आप हार्ड कोर गेमिंग करना चाहते हो तो यार यह वीडियो मैं श्पेशली आपके लिए करूं तो यार आज मैं आपको टॉब फोर स्मार्टफून बताऊंगा जिस अगर इस स्मार्टफून की बात करूं सबसे पहले इसके प्राइस रेंज की बात करते हैं तो अगर आपने 6GB के और जाना है वो भी आपको 20,000 के बज़ेट से नीचे ही बहुत नीचे मतलब आपको 16-17,000 के बज़ेट में 6GB RAM वीडिन के साथ देखने को मिल जागा अगर आ Snapdragon 732G देखने को मिल जाता है जो कि gaming के लिए perfect processor है plus आपको बैंटरी की बात करूं आपको 6000 mAh की बैंटरी देखने को मिल जाती है मतलो जितने भी मैं आपको फून बताने वाला हूं उन सभी में से इसकी बैंटरी जो है वो आपको बड़ी देखने को मिलेगी 6000 mAh की बैंटरी मैं जादे समय खराब नहीं करता इसके min specification की बात करी लेते हैं तो यह display की बातों को 6.67 inch full HD प्लस display देखने को मिल जाती है जो की 120 refresh rate के साथ देखने को मिल जाती है तो यह 120 refresh rate सच में matter करता है तो इसका display quality सच में तगड़ा होने वाला है प्लस मैं आपको बता देना चाता हू यह gorilla glass 5Q protection के साथ देखने को मिल जाती है तो जो phone है वो heating issue में नहीं जाने वाला processor की बात करो आपको snapdragon 732G देखने को मिल जाता है storage की बातों को 6GB RAM भी मिल जाती है आपको 8GB RAM भी देखने को मिल जाती है तो आप देख लेना जो भी आपके budget में सैट बैठता है मतलों जतना प प्लस 30MP प्लस 2MP, फ्लस 2MP, फ्लस 2MP, सैलफी की बातों को 20MP सैलफी मिल जाते है प्राइस की बात करूँ 6GB RAM राइस आपको 17000 के बज़ड में देखने को मिल जाता है तो फूल बहुत ज़्यादा सही है 6000 damage की बैटरी मिल जाना एंड आपको जो तगड़ा प्रसाइसर बगारा देखती को मिल जाना तो भी अगर आप hardcore gaming करना चाहते हो long battery life भी चाहिए तो आपके लिए perfectly हो चकते है Poco X3 आप चाह सकते हो अगर आपको battery भी तगड़ी चाहिए आपको उपरसाइसर भी तगड़ा चाहिए एंड आपको display quality भी बहुत अगरी मिल जाते है 120 refresh rate में matter करता है वो भी gorilla gas 5G protection के साथ ठीक है इस चीज़ को दियान में रखना है प्लस मैं आपको बता देना चाहते हो सभी के bind link मैंने description box में दिया हो है इन में से कोई भी अगर आप कोई देखना जाते हो परचेस करना जाते हो जैसे भी गरना जाते हो आपको देखने को मिल जाते है अब यहां के बात करते है number 3 की number 3 की बात करो number 3 पर यार मैंने रखा realme 7 pro को अगर इस smartphone की बात करो सबसे पहले इसका design look वेगर आपको बहुत जादा तगड़ी देखने को मिल जाते है प्लस आपको फुल HD प्लस दिस्प्ले देखने को मिल जाते है जो की 16 refresh rate के साथ देखने को मिल जाते है जो की gorilla glass 3 की production के साथ देखने को मिल जाते है तो display quality as comparison किया जाए पोको X3 के साथ देखने को मिल जाते है तो इसकी display quality तो आपको ऐसे इतनी तगरी नहीं देखने को मिल जाते है लेकिन इसके और भी specification देखने को मिल जाते है तो अगर आप रियल में लवर हो आपके लिए ये smartphone भी perfect deal हो सकते है आपको 4500 damage की बैटरी मिल जाते है आपके लिए भी ये smartphone perfect deal हो सकता है Snapdragon आपको 720G देखने को मिल जाते है जो की 8nm technology के साथ बेस जाते है प्लस आपको 6GB RAM देखने को मिलेगी तो अगर आपने गेमिंग के लिए लेना है 720G देखने को मिल जाता है storage की बात करूं आपको 6GB RAM देखने को मिल जाता है जो कि आपके फून को सिर्फ पच्छे से 30 मिन में full charge कर देगा मैंने आपको पहले भी बता दिया था camera की बात करूं आपको और camera setup देखने को मिल जाता है 64 Mpx प्लस 8 Mpx प्लस 2 Mpx प्लस 2 Mpx अगर आपने चयागूर करना है तो भी आप चयागूर भी कर सकते हो अगर आप परचेस करना जाते है तो भी आप परचेस भी कर सकते हो तो Realme 7 Pro भी आपके लिए perfect deal हो जटती है अगर आप Realme लवरो ठीक है अभी आगे बात करते है No.2 की No.2 की बात करूए No.2 पर मैंने रखाया Redmi Note 10 Pro Max को अगर इस smartphone की बात करूँ सबसे पहले ये नया launch हुआ है प्लस इसका design look अगर आपको बहुत ही जादा पसंद आने वाली है दो भी specification की बात करते है आपको full HD plus display मिल जादी जो की 120 refresher के साथ आगती है ठीक है प्लस gorilla class 5Q protection के साथ देखने को मिलेगा back and front के back and front के साथ ठीक है आपको 5020 mAh की battery मिल जादी प्लस 33 watt का fast charger प्लस भी आपको dual speakers देखने को मिलेंगे अगर आपने gaming करने है multi-dancing करने है आपके लिए यह जो smartphone है perfect deal हो जाकता है आपका experience मतलब बहुत सही होने वाला अगर आप Netflix Prime Video YouTube वीडियो देखने की भी जादा श्क्रीनों आपके लिए भी यह जो smartphone है perfect deal हो जागा प्लस आपको core camera shadow देखने को मिल जाता है जो की 108 megapixel के साथ देखने को मिलता है तो भई अगर आपको gaming के साथ साथ camera के according smartphone चाहिए तो भई मैं आपको फिर से एक बार recommend करते ना चाहता हूँ Redmi Note 10 Pro Max आपके लिए perfect deal हो सकता है प्लस आपको 60 में आपके साथ selfie मिल जाते है प्लस आपको camera application में ऐसे कई features मिल जाएंगे जो कि आपकी selfie को आपकी video recording को आपकी photos को बहुत आगे तक लेकर जा सकते है snapdragon 732G के साथ आपको processor देखने को मिल जाएगा 6GB RAM मिल जाएगे प्लस आपको 128GB storage देखने को मिल जाएगी अभी बात करते है इसके price range की तो आपको 90,999 के budget में Redmi Note 10 Pro Max देखने को मिल जाएगा ठीक है तो मैंने आपको बता दिया Redmi Note 10 Pro Max के अभी बात करते है अभी मैंने link जो आपको description box में देखने को मिल जागा white color का ही लोंगा तो अगर आपने लेना है तो white color में लेना मुझे भी ज्यादा सूट किया था and अगर आप लेते हो आपके लिए भी best deal हो जाएगी अभी आगे बात करते है number one की number one की बात करो number one पर यार मैंने रखा है realme access 7 को अगर इस smartphone की बात करूँ यह smartphone भी नया launch हुआ है plus यह 5G smartphone है 20,000 के budget range में आपको Motorola की और से भी देखने को मिल जाते है और भी brands आ जाते है जिन में आपको 5G जो है वो phone देखने को मिल जाते है लेकिन मैंने इस budget range में उनको नहीं रखा विकाज उनमें आपको display जब processor वगर इतना तगड़ा नहीं देखने को मिलता है जो कि सच है लेकिन Realme X7 आपको perfect deal देखने को मिल जाते है इसका design look वगर आपको इसकी भी बहुत पसंद आने वाली है बात कर लेते है में specification की थोड़ा सा deeply बता देता हूं तो यह display की बातों को 64 inch Amulet display मिल जाते है जो कि 16 refresh rate के साहत आती है जो कि Gorilla Glass 3 की production के साथ देखने को मिलेगी तो यह पर सैसर की बातों को media tech 800 U देखने को मिल जाता है जो कि 7 nanometer technology के साथ बेंटरी की बातों को 32 map अकिसा selfie मिल जाते है storage की बातों को 8 GB and 6 GB 2 में देखने को मिलता है जो भी आपके budget में set बैठता है आप उसके और जा सकते हो आपने multi-darking करनी है अगर आपको तगरा processor चाहिए अच्छा design चाहिए camera के recording चाहिए जब 5G smartphone चाहिए जा फिर अगर आपको बैटरी गुड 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 पैटरी चाहिए जो लांग टेम पैडरी जो बैटरी है जो आप अच्छी जाते हो लांग टेम पैडरी अगर आप यूज़ करना जाते हो आपके लिए भी मैने जो फून है बता दिया ठीक है तो यार अभी मेरी वीडियो यहीप और हो जाती है खतम अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी यार वीडियो को लाइक करते है और या दो तीन चीजे मैं skip गर गया तो हो जाता है यार वीड यूज़ आथ तेंक यू